Hello everyone, welcome to VIP eduserv, जहां मिलते हैं आपको एग्ज़ाम रिलेवेंट कंटेंट। मैं हूं विपुल और मैं आज आप लोगों को यहां पे आप लोगों के लिए मैं एक स्पेशल वीडियो लेके आया हूं, जहां पे आपको देखने को मिलेगा हम लोग अपकमिंग जो हमारे एग्ज़ाम्स हैं उस एग्ज़ाम प्रिपरेशन कैसे करें और किस तरीके से हम लोग अपने गोल को अचीव कर सकते हैं, मतलब एग्ज़ाम को क्रैक करके जॉब ले सकते हैं, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आप मुझे नहीं जानते, जान सकते हैं यहाँ पे मेरे कुछ स्कोर्स वगैरह लिखे हुए हैं जो कि लास्ट ईयर के कुछ स्कोर्स हैं I P S P O different different exams के। तो आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं हम लोग I P S P O exam की स्ट्रेटजी, किस तरीके से हम लोग I P S P O के एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं, बचे हुए समय में किस तरीके से तैयारी करें जिससे हम लोग इस एग्ज़ाम को क्रैक कर सकें। और साथ ही साथ मैं आपके साथ बाकी जो एग्ज़ाम्स हैं उसके बारे में भी हम बात करेंगे कि उन सब पे फोकस हमें कैसे करना चाहिए। तो आज मैं आप लोगों से शेयर करने वाला हूँ SBI PO के जो प्रीलिम्स एग्ज़ाम्स हैं उसकी स्ट्रैटेजी, जो अभी एग्ज़ाम स्टार्ट होंगे आपके सेवनटीन्थ ऑफ दिसंबर से। तो अभी देखा जाए तो अभी आपके पास अप्रॉक्सीमेट 15 डेज़ का समय है। इन 15 डेज़ में हम लोग किस तरीके से प्रिपरेशन करें जिससे हमारे प्रीलिम्स एग्जाम्स क्लियर हो जाएं और साथ ही साथ मेंस एग्जाम पे भी हम लोग कैसे फोकस कर सकते हैं, इसके बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। जहाँ पे बात करें हम लोग तीनों सेक्शन की भी हमारे प्रीलिम्स से मेंस एग्जाम में आते हैं उन सभी के बारे में बात करेंगे और भी जो डिफरेंट एग्जाम्स इंटरव्यूज होने वाले हैं उस पर भी डिस्कस करेंगे। और एक और चीज़, मैं स्ट्रैटेजी जब भी बनाता हूँ तो ऐसा नहीं कि सिंपल हाँ उठ के आ गए वीडियो में बना दिया, नहीं, मैं प्रॉपर रिसर्च करके आता हूँ, पूरी चीज़ों को देख करके, प्रीवियस ईयर सिचुएशन को देख करके, उसके बाद उसके अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए, कैसे तैयारी करनी चाहिए, तब मैं डिस्कस करता हूँ उसके ऊपर, तब मैं बनाता हूँ स्ट्रैटेजी वीडियो। इसीलिए ये वीडियो जो है आपके लिए बहुत काम की होगी। अगले पंद्रह दिनों के लिए, चौदह दिनों के लिए आप यहाँ प्रिपरेशन बहुत अच्छे से कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर देखें हमारे पास जो अभी अपकमिंग एग्जाम्स हैं लाइंड अप, वो कौन-कौन से हैं। S B I P O prelims exam जो कि आपके सेवनटीन्थ, एटीन्थ, नाइनटीन्थ एंड ट्वेंटी दिसंबर को शेड्यूल किए गए हैं एज पर नोटिफिकेशन। उसके बाद हमारे SBI J के मेंस एग्जाम होने वाले हैं, क्योंकि प्रीलिम्स एग्जाम हो चुकी है और उसके रिजल्ट जैसे ही आएंगे फिर आपके दिसंबर लास्ट या फिर जनवरी के फर्स्ट सेकेंड वीक में आपको यहाँ पे मेंस एग्जाम भी देखने को मिलेगा। I P S P O का जो मेंस एग्जाम हो चुका है, इसके रिजल्ट आएंगे, फिर इसके इंटरव्यू की बारी आएगी जो कि आपको मोस्ट प्रोबेबली आपको नेक्स्ट मंथ से जनवरी फरवरी में देखने को मिल सकती है। और फिर आपके होंगे SBI PO के मेंस एग्जाम जिस जो as per notification January and February month में ये होने वाले हैं। तो ये कुछ हमारे बैंकिंग एग्जाम्स हैं। एक चीज़ मुझे बताइए, मुझे समझ में नहीं आ रहा है आप लोगों को हो क्या गया है। जब से I P S P O का मेंस एग्ज़ाम हुआ है तब से मैं देख रहा हूँ कि लोग मतलब बिल्कुल ऐसा लगता है कुछ बचा ही नहीं, सब कुछ ख़त्म हो चुका है। ऐसा हो क्या गया? क्या जीए बहुत टफ आ गया? नहीं, ठीक था, करने लायक था।
अगर टफ आया भी तो क्या हुआ, सबके लिए सेम रहा होगा। क्वांट बहुत टफ आ गया, नहीं, चलिए ठीक है मानते हाँ आ गया, क्वांट टफ आ गया, चलिए ठीक है, क्वांट टफ अगर आ गया, आपके अटेम्प्ट नहीं हुए, मैक्सिमम लोगों के अटेम्प्ट जो है वो काफ़ी कम रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है ना, कट ऑफ कम जाएगी। इसके लिए सोचना क्या है। हाँ, अगर आप ये सोच के परेशान हैं कि मेरे क्वेश्चन क्यों सॉल्व नहीं हुए, हो सकते थे लेकिन आप नहीं कर पाए, अपना बेस्ट नहीं दे पाए, तो ये बिल्कुल सही बात है, इस पर आप सोचें। लेकिन एग्ज़ाम ख़राब हो गया इस चक्कर में बाकी जो एग्ज़ाम्स हैं उस पर आप फोकस नहीं कर पा रहे हैं, ये बहुत गलत चीज़ है। और मैं बताऊँ आपको, अभी जो हमारे पास दो दो एग्ज़ाम अभी हैं, SBI JA का मेंस एग्ज़ाम और SBI PO के prelims exam. SBI PO जो कि बैंकिंग इंडस्ट्री का सबसे बड़ा एग्ज़ाम माना जाता है, वो अपॉर्चुनिटी अभी आपके हाथ में है। तो जो बीत गया उसकी बात को सोच करके उसके उसके लिए आप अपने नेक्स्ट एग्ज़ाम को आप ख़राब कर रहे हैं, अगर तैयारी नहीं कर रहे हैं सही से, ये बिल्कुल सही चीज़ नहीं है। और आपको भी नहीं पता, मुझे भी नहीं पता कि यहाँ पे जो IBPS PO के एग्ज़ाम्स हुए हैं इसमें आप क्वालिफाई करेंगे या नहीं करेंगे। हमेशा पॉजिटिव रहें, वैकेंसीज हैं, पेपर टफ आया था, आप क्वालिफाई कर सकते हैं, आपको चांस लगता है क्वालिफाई करेंगे, तो आप हमेशा पॉजिटिव रहें, होपफुल रहें और इंटरव्यू की प्रिपरेशन साथ साथ करते रहें, ठीक है। और रही बात SBI JA mains की स्ट्रैटेजी, तो अभी काफ़ी समय है, करीब एक महीने का समय है, तो मैं इस पर एक बनाऊंगा डिटेल वीडियो, जिस तरीके से मैंने बनाया था। आप ये देख पा रहे हैं, ये था IBPS PO की मेंस स्ट्रैटेजी, जो कि बहुत लोगों को पसंद आई थी, बहुत लोगों ने फॉलो भी किया था और काफ़ी बेनिफिट भी मिला था। तो मैं शेयर कर दूंगा आपको इसलिए। लेकिन आज की वीडियो में बात करेंगे हम लोग सबसे पहले जो एग्जाम हमारे हैं सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी को, जो SBI PO के प्रीलिम्स एग्जाम्स। और एक और चीज़, अगर आप ये सोच रहे हैं कि SBI PO ही तो है, जिस तरीके से आपने IBPS PO को देखा वहाँ पे काफ़ी लो अटेम्प्ट्स रहे, फिर भी लो अटेम्प्ट्स होने के बावजूद भी कट ऑफ बहुत कम गई और काफ़ी लोग क्वालिफाई कर पाए। अगर आप ये सोच रहे हैं same condition same scenario SBI PO में होगा, तो ये नहीं होने वाला। पेपर टफ आएंगे, बिल्कुल आएंगे, कट ऑफ कम जाएगी, नहीं जाएगी, कट ऑफ IBPS PO की तरह कम नहीं जाएगी, क्योंकि इसमें वैकेंसीज काफ़ी कम है। इसीलिए आपको SBI PO clear करना चाहते हैं अगर, तो आपको SBI PO के प्रीलिम्स एग्जाम को क्लियर करना सबसे बड़ा टास्क है। अगर आप SBI PO के प्रीलिम्स एग्जाम क्वालिफाई कर पाते हैं तो फिर मेंस एग्जाम में चांसेस आपके अच्छे हो जाएंगे। ये IBPS PO ऐसा नहीं होगा, आप कम अटेम्प्ट करके भी आएंगे, स्कोर कम भी आएंगे तो भी चांसेस सिलेक्शन के होंगे, ऐसा यहाँ पे नहीं होगा। यहाँ पे आपको अच्छे अटेम्प्ट करने होंगे, यानी कि सिंपल कहने का मतलब ये है कि प्रीलिम्स की प्रिपरेशन आपको बहुत अच्छे से करनी होगी, तभी आप मेंस एग्जाम और फर्दर पहुँच जा पाएंगे। इसलिए हमारा फर्स्ट प्रायोरिटी जो होनी चाहिए वो होनी चाहिए SBI PO के प्रीलिम्स एग्जाम। साथ ही साथ अगर आप SBI JA mains देने जा रहे हैं तो JA mains exam की भी तैयारी साथ साथ करनी होगी। अब जब SBI JA mains की तैयारी साथ साथ करेंगे तो क्या होगा, आप GS GK जो भी पढ़ते हैं बैंकिंग में वो पढ़ते रहेंगे। इससे क्या होगा, वो बैंकिंग अवेयरनेस आपके SBI PO में भी काम आएगा। तो GA का जो यहाँ पे दिक्कत होती है हमें, वो यहाँ से ऑटोमेटिक दूर हो जाएगा। तो अभी जो पंद्रह दिन हमारे पास हैं इसमें हम लोग सिर्फ और सिर्फ फोकस करेंगे SBI PO के प्रीलिम्स एग्जाम के ऊपर। कैसे करेंगे इसके बारे में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जो डेट्स आपके एग्जाम में बता, बताई दिया मैंने आपको, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी को डेट है और मेंस एग्जाम जिसके यहाँ पे शेड्यूल किए गए हैं वो आप देख पा रहे हैं ये जनवरी फरवरी में होगी। और एग्जाम की पैटर्न बिल्कुल वही सेम है प्रीलिम्स की जो होती है, English, reasoning and quant twenty twenty वाले। और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि यहाँ पे कोई भी सेक्शन कट ऑफ नहीं होती है। हालांकि इससे ज़्यादा फर्क पड़ता नहीं है क्योंकि कट ऑफ जाएगी आपके, देख रहे हैं प्रीवियस कट ऑफ जो है वो देख सकते हैं आप यहाँ पे इक्कीस में लास्ट ईयर गई थी सिक्सटी थ्री के अप्रॉक्स, और ट्वेंटी में फिफ्टी एट पॉइंट फाइव थी, और टू नाइनटीन में ये सेवेंटी वन थी। पेपर का लेवल जैसा ऊपर नीचे होता है उस पर ये कट ऑफ ऊपर नीचे हो जाती है। यानी कि आपको उस तरीके से प्रिपरेशन करनी होगी कि आप एग्जाम में इतने अच्छे से अटेम्प्ट कर सकें ताकि आपके स्कोर जो हो वो सेवेंटी, सेवेंटी फाइव के आसपास पहुँचे। सबसे पहले बात करते हैं हम इंग्लिश की। इंग्लिश के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखने के बाद मैंने देखा कि कुछ ये टॉपिक्स हैं जिससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैक्सिमम प्रीलिम्स एग्जाम्स में यही पूछे जाते हैं। तो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन जो है इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हर साल देखने को मिले। पैराजम्बल यानी कि जंबल सेंटेंस और पैराजम्बल दो अलग चीज़ होती है। इसमें इसमें पैराग्राफ को जंबल्ड फॉर्म में दिया गया होता है, उसे आपको सही करना होता है, और यहाँ पे सेंटेंस जंबल दिया गया, इससे एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना होता है। एयर रिडक्शन क्वेश्चन हो आते हैं, सेंटेंस इंप्रूवमेंट क्वेश्चन आते हैं, क्लोज से क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं, fillers, single filler, double filler पूछे गए हैं, match the column, word interchange करना जैसे दिया गया होता है ए बी सी डी, जो सूटेबल वर्ड इसको आगे पीछे करना होता है, इसे वर्ड स्वैप भी कहते हैं। एंड वर्ड यूजेज, आपको एक वर्ड दिया जाता है फिर चेक करना होता है इस सेंटेंस में कहाँ पे इसका सही तरीके से यूज किया गया है। और एक और चीज़ इंटर सॉरी इंटरजेक्शन यानी कि कनेक्टर्स, कनेक्टर्स के भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये कुछ टॉपिक्स हैं, क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हम इसकी तैयारी कैसे करें पंद्रह दिनों में? सबसे पहली चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान ये देना होगा कि आपके यहाँ पे कौन से टॉपिक वीक हैं। सबसे पहले आप पी वाई क्यू सॉल्व करें, हमेशा की तरह जो मैं बोलता आया हूँ, और I P S P O आपने देखा भी मेंस एग्जाम में पी वाई क्यू मैंने सॉल्व करवाया था, पी वाई क्यू से दो D I same to same आई थी एग्जाम में। तो जो बोला जाता है आपको करना चाहिए फॉलो, तो करेंगे फ़ायदा मिलेगा।
पीवाईक्यू सॉल्व सॉल्व करें दो तीन साल की, दो तीन साल की पीवाईक्यू सॉल्व करें इंग्लिश की, और फिर वहाँ से ये एनालाइज करें कि आपकी कौन से टॉपिक वीक है। एक नोट बनाएं, लिखें वीक पॉइंट्स, वहाँ पे लिखें पहले आपको टॉपिक कौन कौन से वीक है, और फिर उन टॉपिक्स को आप क्लियर करें। कैसे क्लियर करना है? सिंपल, अगर आपने देखा कि आपका आपको एरर के क्वेश्चन में दिक्कत होती है, तो एरर दिक्कत क्यों होती है, आप वहाँ क्या गलतियाँ करते हैं, ऑब्वियसली जब आप सॉल्व करेंगे आप चेक तो करेंगे ना कि आप गलती क्या कर रहे हैं, उससे एनालाइज करें गलती क्या कर रहे हैं, आर्टिकल में गलत हो रहा है, सब्जेक्ट और एग्रीमेंट गलत कर रहे हैं, या फिर प्रीपोजिशन नहीं आता है, या फिर सेंटेंस का स्ट्रक्चर टेंस हमें समझ में नहीं आता है। उन टॉपिक को पढ़ के क्लियर करें और उसके बाद उस टॉपिक की बहुत सारी प्रैक्टिस करें। कहाँ से प्रैक्टिस करना है, इसके लिए गूगल है, डिफरेंट ऐप्स अवेलेबल हैं डिफरेंट कंपनीज के, वहाँ पर जाएँ, सिंपल प्रैक्टिस करें, ठीक है। इस तरीके से बाकी जो भी आपके वीक पॉइंट्स होंगे सभी वीक पॉइंट पे काम करें। अगर आप ये कह रहे हैं कि आपका वीक पॉइंट आरसी है, तो मैं बता दूं आपको आरसी के लिए करना क्या है। अगर आप ये चाहते हैं, मैं बता सिंपल एक तरीका होता है कि आप लॉन्ग टर्म से रीडिंग करते आ रहे हैं, रीडिंग करने की हैबिट है, रीडिंग को हैबिट मिलाएं, जिससे आपका रीडिंग इंप्रूव होगा और मेंस प्रीलिम्स हर जगह काम आएगा, जो कि लॉन्ग टर्म प्रोसेस होता है, करना चाहिए। अगर आप नहीं करते आ रहे हैं अब तक, तो इन बचे हुए समय में आप सिंपल मॉक में जो दिए गए होते हैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, उसे सॉल्व करें, या फिर छोटे क्विज आते हैं, क्विज मिल जाएंगे आपको डिफरेंट डिफरेंट ऐप्स पे, वहाँ पे जाकर के आरसी को सॉल्व करें। आरसी को सॉल्व करने में ध्यान क्या रखना है आपको, जब भी आरसी सॉल्व करें तो उसमें ये देखें कि आपने आरसी को पढ़ना शुरू किया, जैसे मैं हमेशा करता हूँ, अब बताइए मैंने कई बार आरसी को पहले पढ़ें, थोड़ा सा उसका स्टार्ट पढ़ें, फर्स्ट पैराग्राफ का दो तीन लाइन रीड करें, आपको एक समझ में आएगा ये आरसी किस चीज़ के ऊपर बात कर रहा है। जो आपको वो चीज़ फ्लो कंटिन्यू हो जाए, फिर आप उसके क्वेश्चंस को पढ़ें। पहला क्वेश्चन आपने देखा, अच्छा ये लिखा गया, ये पूछ रहा है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन आपने देखा, ये पूछ रहा है कि इसमें से कौन सा ट्रू है। थर्ड क्वेश्चन आपने देखा, अच्छा ये। इसके बाद फिर से रीडिंग करना शुरू करें और रीडिंग का ध्यान रखें कि जो जो आपने पढ़ा था वो चीज़ें कहाँ कहाँ पे आ रही है। अगर उस साइड कुछ भी आपको लगता है होता आप क्वेश्चन भूल जाएं, आप क्वेश्चन चेक करें, अच्छा ये पूछा जा रहा, फिर उस तरीके से फाइंड आउट करने की कोशिश करें। कुछ क्वेश्चंस ऐसे आते हैं SBI PO में आपको देखने को जरूर मिलेंगे, इन्फ्रेंस बेस्ड क्वेश्चन, मतलब पूरे पैसेज को पढ़ने के बाद पूछा जाएगा which of the following are true, which of the following is not true. इस तरह क्वेश्चन आते हैं जिसमें आपको ऐसा नहीं है कि किसी एक पैराग्राफ आपको आंसर मिल जाएगा, पूरा पैसेज पढ़ने के बाद ही आपको वो चीज़ को कंक्लूड कर पाएंगे, ठीक है। तो इसमें आप जब भी पढ़ें तो आप उन टॉप जो भी आपके ऑप्शन दिए गए उसको थोड़ा ध्यान में रखेंगे कि ये ऑप्शंस ये ऑप्शंस हैं, तो क्या क्या ये, अच्छा ये ऑप्शन मैंने पढ़ा था, इसके बारे में लिखा गया था, ये सही हो सकता है, इसके बारे में लिखा नहीं गया था। अपना वहाँ पे कुछ भी आपको प्री नॉलेज आपको यूज नहीं करना है, ठीक है। इस तरीके से आप टैकल करें आरसी में, आप अच्छा कर पाएंगे। इसमें आपको दो तीन क्वेश्चन मिल जाते हैं फिलर्स के और साइनोनिम एंटोनिम के, तो वो वोकैब से भी आप कर पाएंगे, ठीक है।
सेकेंड, पैराजम्बल। पैराजम्बल को मैंने बताया आपको, पैराजम्बल को प्रैक्टिस करना है आपको और कोहेरेंसी मेंटेन करना है। मतलब कोहेरेंसी कैसे मेंटेन करेंगे, हमेशा आप ये सोचें जब भी आप किसी भी आर्टिकल को पढ़ते हैं तो ये देखा करें, इसमें हमेशा नोटिस करें कि वो किस तरीके से लिखा जा रहा है, पहले किस चीज़ के बारे में बताया गया, फिर उसके किस पॉइंट के बारे में बात किया जा रहा है, फिर उस फिर अगर किसी और नए चीज़ के बारे में बात कर रहा है या कुछ एग्जाम्पल दे रहा है तो फिर कैसे लिख रहा है, उन चीज़ को आप जब भी पढ़ें नोटिस करें और पैराजम्बल सॉल्व करें, प्रैक्टिस करें। तो प्रैक्टिस करते वक्त इस बात का ध्यान रखें, लेट से आपने एक पैराजम्बल सॉल्व किया, उसका सीक्वेंस था P R S Q P कुछ भी था सही, वो आपका गलत हो गया। जो आप गलती देखते हैं तो क्या करते हैं, आपने गलती देखा कि अच्छा आंसर क्या है इसका, अच्छा इसका सीक्वेंस था P Q R S T, आपका तो पी आर पहले आ गया, ओके मेरा मतलब यहाँ पे मिस्टेक हो गया। आप इसको देख के छोड़ते हैं, गलती काम करते हैं। आपको करना क्या है, आप उसे पूरा प्रॉपर उस सीक्वेंस जो भी आंसर में दिया गया उस सीक्वेंस में एक बार पूरे पैराजम्बल को रीड करें, ठीक है, पैराजम्बल को उस सीक्वेंस में रीड करें और ये देखें कि आपने क्या सोचा था, पी के बाद आपका आर आया था तो आपने क्या सोच के आर वहाँ पे मेंशन किया था, और यहाँ पे पी के बाद अगर क्यू दिया गया है तो क्यों क्यों ऐसा दिया गया है, तो आप समझ पाएंगे कि पी के बाद क्यों दिया गया है, कोहेरेंसी मेंटेन कैसे करते हैं, कंटेक्स्ट में जब बात करते हैं वो कैसे करते हैं, आपको इस तब आप समझ पाएंगे कि अच्छा इस तरह की बातें की जा रही हैं, इस दो सेंटेंस में से कौन सेंटेंस पहले आना चाहिए, इस पर फोकस करेंगे, आपका पैराजम्बल भी सही होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। बाकी चीज़ें जो हैं क्लोज टेस्ट, फीलर्स, ये सब सिंपल प्रैक्टिस की चीज़ है। जितना आप अधिक प्रैक्टिस करेंगे, जितना आप रीडिंग अच्छा करेंगे, उससे आप यहाँ पे चीज़ों को, अपने क्वेश्चंस को आराम से सॉल्व कर पाएंगे। वर्ड इंटरचेंज काफ़ी आसान होता है, वर्ड यूजेज आपको वर्ड की मीनिंग आ रही होगी तो उस सेंस में आप पढ़ पाएंगे और समझ पाएंगे। एक और बात रही अगर कनेक्टर्स की, कनेक्टर्स आपको पढ़ना पड़ेगा। कनेक्टर जैसे हाउएवर, क्या क्या होता है, ऑल दो, दो, ये सब जो कनेक्टर्स हमारे होते हैं, बट जो भी होते हैं, नंदली जो भी, इन सबको आप, ये सब आपके कंजंक्शन होते हैं। कंजंक्शन टॉपिक में जाएं, गूगल पर सर्च करें, कहीं भी कोई मैम ने पढ़ाया होगा, सर ने पढ़ाया होगा, वहाँ पे जाके देखें अच्छा ये कनेक्टर्स होते हैं, इनका यूज कब किया जाता है, कब कॉन्ट्रास्ट में बात करते हैं तब यूज किया जाता है, कब सेम चीज़ें बात कर रहे होते हैं तब वहाँ पे कौन सा वर्ड यूज किया जाता है, उसका एक प्रॉपर उसे लिख करके एक नोट्स बना लें और उसको रिवाइज कर लें और उसका सेंटेंस में यूज करने की कोशिश करें। इससे क्या होगा, आपके ये वर्ड इंटरचेंज वाले जो क्वेश्चंस होते हैं वो बनने लगेंगे। और रेगुलर प्रैक्टिस करें, डेली प्रैक्टिस करें इंग्लिश को। इंग्लिश बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा एग्जाम में। क्वांट टफ आएगी, रीजनिंग टफ आएगी, वहाँ पे आप अधिक क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे, लेकिन इंग्लिश में आपके पास फिर भी चांसेस रहेंगे कि आप क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाएँ, क्योंकि टाइम वहाँ पे थोड़ा सा मैनेजेबल होता है इंग्लिश सेक्शन में। तो फिर यहाँ से आप स्कोर अच्छा कर, अगर यहाँ से स्कोर अच्छा कर लेते हैं अगर आप, तो क्वांट रीजनिंग थोड़ा सा कम भी अगर हो गया, कोई पजल सॉल्व नहीं भी हो पाया आपका अगर, वो आप, तो ये इंग्लिश जो है उसे मेकअप करेगा और आपके स्कोर को बूस्ट करेगा, ठीक है। This is our English strategy you should have to follow. अगर कुछ चाहते हैं इसमें कुछ ऐड करना, कुछ पूछना, कुछ समझ में नहीं आया है, तो आप बिल्कुल कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। इंग्लिश सेक्शन लिखें, क्वेश्चन पूछ लें, ठीक है।
All clear. Next move करते हैं नेक्स्ट सेक्शन की तरफ। Second is our reasoning. Reasoning भी मैंने काफ़ी रिसर्च करने के बाद ये मैंने लिखा है प्रीवियस दो हज़ार सत्रह, अठारह, उन्नीस, सॉरी अठारह। तो नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग, और ये जो भी चीज़ मैंने बताई है सिंपल, ऐसा नहीं सिर्फ बता रहा हूँ मैं, और ये और जो भी चीज़ मैंने बताई है आपको अभी, ये ऐसा नहीं सिंपल बता दिया आपको, मैंने प्रॉपर रिसर्च करने के बाद आपको बताया है। Next is here reasoning section. इसमें जो भी कुछ मैं बताऊंगा सेम एज मैंने इस 2018, 19, 20, 21 के सारे क्वेश्चंस को मैंने देखा है रीजनिंग के। इनफैक्ट मैं बताऊं आपको, मैं सारे क्वेश्चन खासकर पजल्स और ये जो क्वेश्चन देख रहे हैं ये सारे क्वेश्चन मैंने सॉल्व किए हैं। मतलब आप ये कह सकते हैं प्रीवियस ईयर के 18 से लेकर के 21 तक के सारे क्वेश्चन मैंने सॉल्व किए हैं। फिर उसके बाद सॉल्व करने के बाद, चीज़ों को समझने के बाद तब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। ऐसा नहीं कि सिंपल हाँ ठीक है बना देना है, करना क्या है। तो देखिए इसमें दो चीज़ सभी को पता है, दो चीज़ होती हैं, मिसलेनियस एंड पजल्स। पजल्स जैसे I P S P आपने देखा 4 5 26 26 मार्क्स के क्वेश्चन आए थे पजल से, यहाँ भी आपको ये सीन देखने को मिलेगा। किसी शिफ्ट में 20 मार्क्स के पजल, किसी में 18 के, किसी में 22 के, किसी में 25 के, 26 के, इस तरीके से आपको देखने को मिलेंगे। पैनिक नहीं करना है, पढ़ के जाएंगे, प्रैक्टिस करके जाएंगे, वहाँ पे दिक्कत नहीं होगी। तो हमें बात करते हैं हम लोग मिसलेनियस की। मिसलेनियस में आपको ये कुछ टॉपिक बता रहा हूँ आपको। एज पर नोटिफिकेशन आपके एग्जाम जो है 4 दिन में होने वाले हैं, तो डिफरेंट डिफरेंट शिफ्ट में आपको लेवल जो है अप डाउन अप डाउन देखने को मिलेगा। तो वहाँ पे आपको जो मैं बता रहा हूँ टॉपिक्स वो वहाँ पे देखने को मिलेंगे, जहाँ से क्वेश्चंस के लेवल को ऊपर नीचे ऊपर नीचे किया जाएगा। ये कुछ टॉपिक्स लिखे गए हैं आपके सामने, coding decoding, alpha numeric, syllogism, inequality, blood relation, direction sense, input output, data sufficiency. हाँ बिल्कुल, इनपुट आउटपुट ये भी पूछे जाते हैं। अब इसमें से हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, किस टॉपिक पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए। अगर देखा जाए तो कोडिंग डिकोडिंग से हर साल आपके मैक्सिमम साल क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। साइलॉग के क्वेश्चंस भी 2-3 क्वेश्चन ही सही लेकिन पूछे गए हैं, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ओनली ए फ्यू ये वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इनक्वालिटी क्वेश्चन भी आपको हर साल देखने को मिले हैं और ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। डायरेक्शन से, डायरेक्शन सेंस आप सिंपल सोचेंगे एकदम आसान सा आपको मिलेगा, नहीं मिलेगा। इसमें भी आपको काफ़ी लॉजिक देखने को मिलेगा। सेंटेंस आपने स्टार्ट किया पॉइंट नंबर ए से, फर्स्ट लाइन में लिखा था पॉइंट ए के बारे में, पॉइंट ए और बी के बारे में, इसके भी डिस्टेंस कुछ दिया गया है, और फिर ए बी आपको मिलेगा नहीं, ए बी आपको सीधा मिलेगा लास्ट लाइन में। तो इसके बीच में बाकी जो मिलेंगे आपको सी एम एन, तो फिर आपको इसको कनेक्ट करने के लिए पूरा पढ़ना होगा एक तरीके से, आपको अच्छा एक यहाँ पे प्रैक्टिस रहेगी तभी आप वहाँ पे जल्दी कर पाएंगे, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात का। और कई शिफ्ट में आपको इनपुट आउटपुट देखने को मिला, 2018 में क्वेश्चन देखने को मिला था इनपुट आउटपुट का, डेटा सर्विसेज। और 2018 में आपको देखने को मिला था डेटा सर्विसेज।
Input output and data sufficiency, इसके क्वेश्चंस आपको 2018 में देखने को मिले थे, उसके बाद भी देखने को मिले हैं, कई शिफ्ट में आए हैं, तो ये भी आपके लिए उतना ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। ठीक है, तो हम इन सब की प्रैक्टिस करेंगे, उसी के बाद एग्जाम में जाएंगे, उससे पहले हम लोग नहीं जाएंगे। ठीक है, मतलब एग्जाम टाइम से ही होगा, तो आपको कहने का मतलब ये कि उससे पहले आपको सब चीज़ की प्रैक्टिस अच्छे से कर लेनी है। अब आते हैं पजल्स के ऊपर। पजल्स में देखने को मिला है क्या, लीनियर पजल मैक्सिमम ईयर पूछे गए हैं, इससे क्वेश्चंस कैसे आते हैं, अनसर्टेन भी आते हैं, सर्टेन वाले भी आते हैं, 10 लोग 5 लोग वाले भी आते हैं, इसमें पता नहीं होता है वो भी आते हैं। और वेरिएबल्स इसमें होते हैं, ऐसा नहीं होगा सिर्फ सिर्फ दिया होगा सभी नॉर्थ फेस कर रहे नहीं, कुछ नॉर्थ फेस कर सकते हैं, कुछ साउथ फेस कर सकते हैं। साथ में वेरिएबल्स भी आपको देखने को मिल सकते हैं, किसी का एज 19 है, किसी का एज प्राइम नंबर का स्क्वायर है, किसी का एज स्क्वायर का डिफरेंस आ रहा है दो लोगों का, इस तरीके की काफ़ी चीज़ दी गई होती है, वहाँ पे भी आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Circular arrangement, triangular arrangement, rectangular arrangement, parallel row, month date वाले पजल जो होते हैं, वीक बेक पजल जो होते हैं, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे वाले, वेरिएबल्स के साथ, बॉक्स बेस्ड पजल में भी वेरिएबल के साथ, एज बेस्ड पजल भी, floor based puzzle, simple floor वाले 8 फ्लोर है, 9 फ्लोर है, और फ्लैट एंड फ्लोर वाले भी पी क्यू फ्लैट है और 4 फ्लोर हैं। इस तरीके से ये सारे आपको देखने को मिले हैं और कई बार बिना आया है वेरिएबल्स का और कई बार वेरिएबल्स साथ पूछे गए हैं। अब इनमें से हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, कौन-कौन से ऐसे पजल्स हैं जो कि बहुत पूछे गए हैं, जिसके आने हाई चांसेस बनते हैं। लीनियर पजल मैक्सिमम ईयर पूछा गया है। फिर फ्लोर एंड फ्लोर वाले पजल जो होते हैं, फ्लैट एंड फ्लोर वाले पजल या फ्लोर पजल, ये भी कई बार पूछे गए हैं। बॉक्स बेस्ड पजल ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। और बाकी पजल्स भी ट्रायंगुलर भी पूछे गए हैं, रेक्टेंगुलर भी पूछे गए हैं। और यही सब पजल है जिसकी आपको प्रैक्टिस करनी है, अधिक प्रैक्टिस करनी है। आपको करना क्या है, सबसे पहले मैंने बताया आपको पी वाई क्यू आपको सॉल्व करना है। पिछले 2-3 साल के पी वाई क्यू सॉल्व करें फटाफट से, और मैं मेंशन करूंगा आपको 2018 के पी वाई क्यू ज़रूर से ज़रूर सॉल्व करें, ठीक है, ये मस्ट है आपके लिए। उसके बाद एनालाइज करें कि आप देखें किस पजल को करने में आपको टाइम ज़्यादा लग रहा है, जिसमें आपको टाइम ज़्यादा लगता है यानी कि आप उसमें वीक हैं, उस टाइप के पजल की अधिक से अधिक प्रैक्टिस करें, जिससे आप उस टाइप को पजल करने को सीख जाएं कि अच्छा ऐसा क्वेश्चन आता है, ऐसे पजल्स में हमें इस तरीके से अप्रोच लेना होता है, ठीक है। इस तरीके से रीजनिंग क्वेश्चन कर सकते हैं। और अगर रीजनिंग आपकी बहुत वीक है, बिल्कुल नहीं कर पाते हैं, तो सेक्शनल मॉक दें, और मॉक के ऊपर डिस्कस मैं करूंगा, इसके बाद बताऊंगा मॉक भी कैसे अटेम्प्ट करना है। I think clear हुआ होगा, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आया होगा, एक होलसम आइडिया मिला होगा आखिर मतलब क्या क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है, ठीक है।
क्लियर है? पीवाईक्यू मस्ट सॉल्व करना, जरूर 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 सॉल्व करें। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे हम लोग नेक्स्ट सेक्शन की तरफ। रीजनिंग में कुछ अगर डाउट हो, आपको समझ में नहीं आया हो या फिर चाहते हैं कुछ पूछना, सिंपल आप लिखिए कमेंट्स में रीजनिंग सेमी कॉलन अपने क्वेश्चन। नेक्स्ट चीज our quant, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है, इसमें भी काफ़ी उलट फेर देखने को मिलता है। Data sufficiency, quantity comparison, word problems, Casley DI, बहुत कुछ इसमें पूछे जाते हैं। इस सेक्शन को मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया है, arithmetic, miscellaneous and DI. Miscellaneous आपके आते हैं simple simplification, approximation, number series, quadratic equation, और इन सभी चीज़ों में से आपको कोई दो चीज़ या फिर कोई एक चीज़ ही एग्जाम में देखने को मिलेगी। तीनों चीज़ का एक्सपेक्टेशन बिल्कुल ना करें, आ जाए तो अच्छी बात है, एक्सपेक्ट आप ना करें। आप सिंपल सोचिए कि इसमें से कोई भी से पांच क्वेश्चन या फिर सब मिला करके इस सेक्शन से मेरे को पांच क्वेश्चन ही मिलेंगे, इतना भी इस लेवल पर मेरे पास, इस लेवल पेपर मेरे पास बन के आएगा, ठीक है। एक्सपेक्ट ये ना कर दस क्वेश्चन आएगा, ठीक है। इसके बाद वर्ड प्रॉब्लम, अर्थमेटिक में आपको वर्ड प्रॉब्लम देखने को मिलेंगे, डेटा सफिशिएंसी देखने को मिलेगी और क्वांटिटी कंपैरिजन भी देखने को मिलेंगे। इसके लिए आपको हमेशा प्रिपेयर रहना है। तैयारी कैसे करें बात करेंगे इसको थोड़ा सा देर में, कैसे करना है इसके तरीके मैं बताऊंगा अभी आपको। डीआई में आपको जितने टाइप की डीआई आती है, पाई चार्ट, ये चार्ट, वो जो भी जो भी आती है, लाइन ग्राफ, रडार, जो भी होते हैं वो सारे के सारे आपको करने आने चाहिए, प्रैक्टिस अच्छी होनी चाहिए। और जो डीआई आती है उसमें वेरिएबल्स वाले क्वेश्चन जो होते हैं वो करने आने चाहिए। छोटी डीआई, लंबे क्वेश्चंस वो करने आपको आने चाहिए with in the time limit में। कैसले डीआई भी आपको करनी आनी चाहिए, पढ़ के समझना आना चाहिए, टेबल फॉर्म करने आना चाहिए, इसकी प्रैक्टिस अच्छी होनी चाहिए। इतनी सारी चीज़ें हैं, अब कैसे कैसे करें इसके बारे में बात करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे पे क्या करेगा, सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा कि आप कितने, आपके कंसेप्ट कितने अच्छे क्लियर हैं और आपने प्रैक्टिस कितनी अच्छी की है। यही दो चीज़ आपके इस क्वांट को डिसाइड करेगा। ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं कुछ और, डीआई पूछे जाते हैं लंबे लंबे क्वेश्चन, एक्स वाई वेरिएबल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप प्रैक्टिस कर रहे हैं सिंपल सिंपल क्वेश्चंस की, वन लाइनर क्वेश्चंस की, फिर कोई फर्क पड़ेगा ही नहीं। आप प्रैक्टिस करें ना करें कोई फ़ायदा नहीं। आपको ऐसे क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है जो कि एग्जाम रिलेवेंट हो। आप पहले काम क्या करें, पी वाई क्यू सॉल्व करें, यूट्यूब से कर सकते हैं, मैं भी चैनल पे करवा दूंगा, और पीडीएफ मिल जाती है, मॉक भी मिल जाते हैं, जहाँ से आपकी इच्छा हो वहाँ से कर सकते हैं, लेकिन सही तरीके से करना है उसे। इसके बाद पी वाई क्यू के बाद आप वहाँ से एनालाइज कर लें कि आपको दिक्कत कहाँ होती है। तीन चार सॉल्व करेंगे आपको खुद समझ में आ जाएगा कि आपके ये पॉइंट वीक है, आपसे डीएस नहीं होता, आपसे क्वांटिटी कंप्लीट करने में दिक्कत होती है, टाइम ज़्यादा लग जाते हैं, वर्क प्रॉब्लम करने आता है, लेकिन कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं, टीएसडी हो गए, फिर आपके वर्क टाइम हो गए, कुछ भी ऐसे टॉपिक है जो उसमें आप वीक हैं, आप क्वेश्चन नहीं कर पाते, उन सब टॉपिक को फटाफट मेंशन कर लें एक साइड में और वन टू थ्री फोर करके ये मेरा ये टॉपिक हो गया, टाइम वर्क हो गया, ये टीएचडी हो गया, प्रोबेबिलिटी हो गया, पीएनसी हो गया, जो भी टॉपिक आपके हैं सबको मेंशन कर लें और वन बाय वन करके सभी टॉपिक को एक एक दिन में एक एक टॉपिक को कंप्लीट कर जाएं। एक दिन में एक टॉपिक, उससे ज़्यादा समय देना नहीं है, उसके बेसिक आपको पढ़ना ही नहीं है, आपने पहले से पढ़ रखा नहीं पढ़े हैं तो आप उसको रिवाइज कर सकते हैं। बाकी उसकी डिफरेंट डिफरेंट जो टाइप के क्वेश्चंस होते हैं वो प्रैक्टिस कर ले। सिंपल जाएँ, इस चैनल पे अवेलेबल है अर्थमेटिक सीरीज, वहाँ पे आपको मिल जाएगी हर एक टॉपिक की वीडियोज। और जो टॉपिक नहीं है उस पर मैं रिसेंट वीडियो अपलोड करने वाला हूँ, बिल्कुल ट्रेंडिंग क्वेश्चंस के साथ, वहाँ पे आपको मिल जाएगी। तो उसे आप वहाँ से हर एक टॉपिक को क्लियर कर सकते हैं। वहाँ प्रीवियस क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको, उससे भी आप वहाँ सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो अर्थमेटिक के जो चीज़ें हैं वो आप यहाँ से आराम से कर पाएंगे। इसके बाद सेकेंड चीज़ पे आते हैं जो कि है डेटा इंटरप्रिटेशन। डेटा इंटरप्रिटेशन में मैं हमेशा बहुत सारी वीडियो मैंने करवा रखी है इस चैनल पे, बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की डीआई है। एक वीडियो में आपको मिल जाएगी डिफरेंट टाइप्स की डीआई जो कि प्रीलिम से पूछे जाते हैं, पाँच छः टाइप के जो भी होते हैं वो पूछे जाते हैं, वो भी आपको एक वीडियो मिल जाएगी। कैश लेटर मैंने बहुत कराई है और अभी से जो एग्जाम के अभी दिन में समय बचे हुए हैं उसमें भी मैं बहुत सारी प्रैक्टिस करवाने वाला हूँ, तो उसकी टेंशन आप ना लें, वो प्रैक्टिस करवाऊंगा, वहाँ से आप कर सकते हैं। साथ साथ आप डिफरेंट क्विजेज और मॉक मैडम करेंगे, वहाँ से भी आपको प्रैक्टिस हो जाएगी। तो प्रैक्टिस is the only key. Practice वही क्वेश्चन को करना है जो कि एग्जाम में आपके आता है। ऐसा नहीं है कि क्वेश्चंस कुछ और पूछे जा रहे हैं, आप प्रैक्टिस कुछ और कर रहे हैं, ये चीज़ नहीं होना चाहिए। ठीक है, थर्ड इंपॉर्टेंट चीज़ पे आते हैं जो कि है अप्रॉक्सीमेशन सिंप्लीफिकेशन नंबर सीरीज। अब ये थर्ड इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, कहने का मतलब बस सिंपल ये है कि ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे समय हमें बहुत कम देना होता है। ये कब हो पाएगा? जब हमारी प्रिपरेशन अच्छी होगी, हमारी स्पीड अच्छे होंगे, कैलकुलेशन स्पीड, थिंकिंग स्किल, ये सारी चीज़ें हमारी अच्छी होनी चाहिए। ये कब अच्छी होगी? जब हम इन चीज़ों को प्रैक्टिस अधिक करेंगे तभी हो पाएगी। तो बहुत प्रैक्टिस नहीं करना है, लेकिन इतना प्रैक्टिस करना है कि अगर कोई भी किसी सेट से पाँच क्वेश्चन अगर आते हैं तो दो से तीन मिनट में या उससे भी कम समय में हमें कर लेना है। मतलब टाइम हमें यहाँ पे, टाइम को यहाँ पे मिनिमम टाइम यहाँ पे देना है। ठीक है, यहाँ पे मिनिमम टाइम इन्वेस्ट करना है ताकि हम लोग बाकी क्वेश्चन भी हम लोग कर सकें। करें, चैनल पे भी अवेलेबल है नंबर सीरीज की, wrong number series, missing number series, ये भी मैंने करवा रखी है। बहुत सारी क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको प्रैक्टिस करने के लिए। क्वाड्रेटिक इक्वेशन में भी मैंने करवाया है, सिंप्लीफिकेशन में भी मैंने करवाया है, और आपको रिसेंट अभी अभी से एग्जाम से पहले वीडियोज मिलते रहेगी, वहाँ से भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। और अगर कुछ भी अगर डाउट है, चाहते हैं पूछना क्वांट रिलेटेड, आप सिंपल कमेंट लिख के पूछ सकते हैं, क्वांट सेमी कॉलम। तो नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग मॉक्स की। मॉक्स को अटेम्प्ट कैसे करना है, कितना मॉक करना है अटेम्प्ट, कहाँ से करना है। कहाँ से करने का मतलब क्या है, जहाँ जो भी आपके पास होगा, जो भी से आपने परचेज किया होगा वहीं से करेंगे। और मैं बताऊँ आपको सबसे इंपॉर्टेंट, जितने भी लाइव मॉक चलते हैं, लाइव मॉक, डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स पे, उन सभी को आपको मस्ट अटेम्प्ट करना है। अटेम्प्ट करने के बाद अपना रैंक देखना है, परसेंटाइल देखना है, स्कोर देखना है, ठीक है। बाकी ये दो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट देखना। उसके बाद आपने क्या इसमें गलती की उसे आपको एनालाइज करना है। लाइव मॉक जितने वेबसाइट हैं सब पे घूम घूम के आप दें, ठीक है। और दिन में कितना मॉक दें, ये क्वेश्चन का डिमांड में आता है। दिन में अपने कैपेसिटी के अकॉर्डिंग दें, दो मॉक इज़ एनफ, दो मॉक से अधिक नहीं देना चाहिए। देते हैं आपकी मर्जी है, मैं तो बोलूँगा दो mock is enough per day, ठीक है। अब रही बात मॉक कैसे अटेम्प्ट करें, इसके बारे में पहले बता रखा कई वीडियोज़ में, आप देख सकते हैं, आपको भी पता होगा करते कैसे हैं। इंपॉर्टेंट क्या है कि मॉक अटेम्प्ट करने के बाद क्या करें। एक और चीज़ बताऊंगा मैं इसमें आपको, जब आप मॉक अटेम्प्ट करते हैं जनरली क्या होता है, हम लोग यही काम करते हैं, मॉक ओपन हुआ, हमारा फोकस क्या होता है, स्कोर को इंक्रीज करना, ठीक है, सही बात है, ऑब्वियसली होना भी चाहिए। हम क्या करते हैं उसमें वही टॉपिक को अटेम्प्ट करते हैं जो टॉपिक हमें अच्छे से आ रहे होते हैं, होना भी चाहिए, एग्जाम में यही भी करना होता है, आपको जो आएंगे वही पहले करना है। यहाँ भी वही काम करते हैं स्कोर को इंक्रीज करने के लिए, ऑब्वियस सी बात है, कर लिए, ठीक है। अब कुछ टॉपिक ऐसे हैं, लेट से अर्थमेटिक के कुछ टॉपिक आपके हैं, आपके वीक हैं, आप एग्जाम में या आपकी मॉक में जब टाइम प्रेशर में आप उसे नहीं कर पाते, आपने उसे छोड़ दिया, बाकी क्वेश्चन आपने 25 क्वेश्चन कर लिए क्वांट के और फिर आप आगे निकल गए, मॉक सबमिट हो गया, खत्म हो गई कहानी। अब 10 क्वेश्चन जो आपके पास थे, क्या किए इसको आप, इस 10 क्वेश्चन को आप बाद में अटेम्प्ट किए, बाद में सॉल्व किए, सभी लोग करते हैं, करना भी चाहिए, किए, सॉल्व भी हो गया, समझ भी आ गया, लगा कि अरे यार तो आसान था, हो जाता एग्जाम में। लेकिन हमारे माइंड में सेट होता है कि हमें एग्जाम में नहीं करना है, मॉक में नहीं करना, क्योंकि बाकी क्वेश्चन और मेरे पास तो उसे हम कर सकते हैं, लेकिन अगर वो क्वेश्चन नहीं हो तो फिर क्या करेंगे हम। तो मेरा बस इतना कहना है कि जो क्वेश्चन आप अटेम्प्ट रेगुलर नहीं करते मॉक में, उसे भी 4 5 6 मॉक में आप अटेम्प्ट करें, ज़रूर से करें। इससे क्या होगा, आपका माइंड जो है इन मॉक्स के हेल्प से क्या होगा, अडेप्ट कर लेगा इन चीज़ों को कि जो क्वेश्चन आप छोड़ते आ रहे हैं हमेशा से अपने मॉक में, उस क्वेश्चन को भी अटेम्प्ट करने की आदत पड़ जाएगी आपको, और फिर एग्जाम में भी आप ऐसे क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाएंगे। बात आई समझ में? जो क्वेश्चन आप एग्जाम में नहीं करते, मॉक में अटेम्प्ट नहीं करते, आपको डर लगता है टाइम प्रेशर के कारण, उस चीज़ को मॉक में अटेम्प्ट करें। Mock is for our practice, mock is for our all experiments. आप सारे एक्सपेरिमेंट करें, उन क्वेश्चन अटेम्प्ट करें, जिससे आपका क्या होगा, आप यूज टू हो जाएंगे उस क्वेश्चन को टाइम फ्रेम में करने की, और फिर एग्जाम में भी कर पाएंगे। यही कारण होता है कई बार जब भी पेपर टफ आता है, क्वांट का सेक्शन हो, रीजनिंग सेक्शन हो, पेपर टफ आने के बाद क्या होता है, लोग पैनिक करते हैं, जो क्वेश्चन सॉल्व पहले से नहीं करते आ रहे हैं कभी से, वो क्वेश्चन नहीं करते, उसके बाद भी वैसे क्वेश्चन अधिक होते हैं जिस कारण वो अटेम्प्ट नहीं कर पाते हैं। बाद में पता चलता है जब भी यूट्यूब पर देखते हैं या फिर पीडीएफ में देखते हैं, अच्छा ही तो क्वेश्चन आसान था, हो जाता, मैंने किया नहीं। ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। ये चीज़ कैसे करें मैंने बता दिया आपको, मॉक में ट्राई कर लें।
ये चीज़ कैसे करें, मॉक में ट्राई कर लें। अभी से पंद्रह दिन में समय है, दो मॉक पर डे देते हैं, तीस मॉक आप देंगे ही होगा, इसमें से दस मॉक में कम से कम ये चीज़ ट्राई करें, गारंटी से लिख के देता हूँ आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। और ये चीज़ आप अपने दोनों सेक्शन पे रीजनिंग अकाउंट दोनों पे अप्लाई कर सकते हैं फ्रीक्वेंटली। अब बात करते हैं मॉक को एनालाइज कैसे करें। जब भी आप मॉक एनालाइज करें, हमेशा ऊपर में एक कॉर्नर पे कहीं ना कहीं आपको ये टाइम शो कर रहा होता है डिफरेंट मॉक में, जहाँ कहीं कहीं दिया हो गया होता है कि आपने उस क्वेश्चन को सॉल्व करने में कितना सेकंड आपने लिया। उस टाइम को देखें और ये सोचें कि क्या ये क्वेश्चन इस टाइम को डिजर्व करता है। अगर करता है ठीक है, वहाँ पे एक और चीज़ दिया गया, टॉपर का भी दिया गया होता है, उससे आप कंपेयर कर सकते हैं। सेकंड चीज़, आप ये खुद सोचें कि उस क्वेश्चन पे क्या वो जो समय लगा, क्या, क्या आपके पास कोई तरीका है जिससे आप उससे कम समय में कर सकते हैं। आप उस क्वेश्चन को डिफरेंट डिफरेंट तरीके से करने की कोशिश करें, मतलब टाइम को मिनिमाइज करने की कोशिश करें। मैं लगातार यही बात करते आ रहा हूँ, यही आपके स्पीड को इंक्रीज़ करता है, ना कि कोई ट्रिक्स, ना कि कोई हैक्स। ठीक है, कोशिश करें उस क्वेश्चन को इस तरीके से करने की, क्या ऐसा कोई तरीका हो सकता है इस क्वेश्चन करने का। रिसर्च करें, यूट्यूब पर देखें। अगर बहुत दिक्कत हो रही है इस ग्रुप पे आपके आप पूछ सकते हैं, यहाँ पे कई लोग होते हैं, मैं भी होता हूँ, आपको यहाँ पे एक अप्रोच मिल जाएगा जहाँ से आप उस क्वेश्चन को कर पाएंगे। ठीक है, और रेगुलर सेशन में आया करें। सेशन में आने से क्या होगा, वहाँ पे अप्रोच आप सीखते रहते हैं। कई बार होता है क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत आसान होता है, आप उसको कुछ इस तरीके से कर रहे होते हैं जहाँ पे टाइम को अधिक अधिक लग रहा होता है। अपने टाइम को मिनिमाइज करने की कोशिश करें, जो कि जनरली हम लोग करते नहीं हैं। हम लोग सिंपल देखें कि दस पैंतीस क्वेश्चन थे, पच्चीस क्वेश्चन मेरे हो गए, दस क्वेश्चन नहीं हुए, सॉल्व कर लिए, that's it, mock analysis हो गया। ये काम आपको नहीं करना। तो जो चीज़ मैंने बताए हैं उन चीज़ों को आप फॉलो करें। मॉक का तरीका बता दिया कैसे करना है आपको, लाइव मॉक अटेम्प्ट जरूर करना है और जो भी चीज़ मैंने बताई आपको उसे फोकस करना है। ऐसे करते हैं डेफिनेटली आपके स्कोर बढ़ेंगे बहुत तेज़ी से और प्रीलिम्स एग्जाम क्वालिफाई करने के चांसेस अधिक से अधिक हो जाएंगे। ठीक है, तो ये थी पूरी स्ट्रैटेजी प्रीलिम्स एग्जाम को क्वालिफाई करने की, S B I P O prelims exams की। और कुछ दिन में मैं लेके आऊँगा आपके लिए, आपके लिए एस बी I J की। और अभी से मैं एक बात आपको बोल दे रहा हूँ, याद रखना हमेशा, जी A S B I P O में काफ़ी वेटेज है इसका, और एस बी I जे में भी आपको देखने को मिलेगा ही। तो अभी से आप पहले से पढ़ते आ भी रहे होंगे, नहीं भी पढ़ते आ रहे हैं तो इसे स्टार्ट कर दें, इसे छोड़े नहीं। आप बोलेंगे कि जीएस तो बहुत टफ आती है, हमारे क्वेश्चन बनते ही नहीं हैं। नहीं बनते इसका मतलब ये नहीं कि हम उसके तैयारी करना छोड़ दें। हमें तैयारी करना है और अच्छे से करना है। एग्ज़ाम में देखा जाएगा क्वेश्चन बहुत टफ आ जाएंगे, आपने प्रिपरेशन अच्छी की होगी, क्वेश्चन को ज़रूर से अटेम्प्ट कर पाएंगे, बाकी लोगों से अधिक कर पाएंगे। और यही कंपटीशन होता है, एग्ज़ाम को क्लियर करने का तरीका यही होता है कि आप दूसरों से अधिक अटेम्प्ट करेंगे तभी आपका सिलेक्शन होगा।
आया बात समझ में? बाकी चीज़ के बारे में डिस्कस हम करेंगे आगे नेक्स्ट वीडियो में। तो और ये कुछ प्लेलिस्ट चैनल पे अवेलेबल, जिसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। Prelims, mains, strategy, each and everything available channel पे फॉलो कर सकते हैं। और इस वीडियो के एंड होने के बाद कमेंट करके जो बताइएगा आपको क्वेश्चन कैसा लगा। Thank you for watching this video, keep smiling always. Subscribe कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Thank you.